Friends, how are you? I think all are fine. तो जो न्यूज़ आई है वो बहुत ही सैड न्यूज़ है, क्योंकि जो हरियाणा भर्ती रिजर्वेशन पे जो 75 रिजर्वेशन दिया गया था प्राइवेट प्लेसमेंट के लिए, वो जो है आज ख़त्म कर दिया गया है और इसकी जो घोषणा है वो कर दी गई है। जानते हैं फुल डिटेल में कि क्या कुछ इसके बारे में बताया गया है और किस एरिए में ये जो है ख़त्म किया गया है। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगी इम्पोर्टेंट एंड अपडेटेड इन्फॉर्मेशंस। तो चलते हैं बगैर किसी देरी किए हुए न्यूज़ की तरफ और चेक करते हैं फुल इन्फॉर्मेशन। तो प्राइवेट जॉब में स्थानीय लोगों को जो 75 परसेंट आरक्षण देने की बात कही गई थी, उस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है, जिसमें कि हरियाणा की खट्टर सरकार ने स्पष्ट कहा था कि जब भी जॉब निकलेंगी प्राइवेट कंपनीज वगैरह में, आप उस फॉर्म को फिल करके जब उसमें आपको पिचहत्तर परसेंट जो है आरक्षण दिया जाएगा, तो हरियाणा के हाई कोर्ट ने उसको क्या कर दिया है, उस पर रोक लगा दी है, उसको फिनिश कर दिया है। ये हरियाणा हाई कोर्ट का आज ही जो है डिसीजन आया है। कोर्ट ने हरियाणा डोमिसाइल जॉब रिजर्वेशन पर रोक लगा दी है। हरियाणा उद्योग संघ के ने राज्य सरकार को फैसले के खिलाफ पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का रुख किया था। बता दें कि प्राइवेट नौकरियों में आरक्षण में कानून की अधिसूचना हरियाणा में 2021 को ही जारी कर दी गई थी। हरियाणा राज्य स्थानीय व्यक्ति रोजगार अधिनियम 2020 15 जनवरी से लागू कर दिया गया था। इसी अधिसूचना 2021 में ही जारी कर दी गई। यह कानून 10 साल तक प्रभावी रहने की बात कही गई थी। स्टार्टअप को कानून ने दो साल की छूट रहने की बात भी कही थी। साथ ही आईटीआई पास युवाओं को रोजगार में प्राथमिकता देने को कहा था। अधिनियम के तहत कहा गया था कि योजना का लाभ हरियाणा के मूल निवासी को ही मिलेगा। इसकी निगरानी उद्योग एवं वाणिज्य विभाग के उपनिदेशक स्तर के अधिकारी करेंगे। ईंट भट्टों पर यह नियम लागू नहीं होगा। लेकिन इसको क्या है, कोर्ट ने जो है दरकिनार करते हुए जो पिचहत्तर परसेंट आरक्षण की बात कही गई थी वो रिजर्वेशन ख़त्म कर दिया गया है आपके प्राइवेट फील्ड में। तो एक बहुत ही जो है सैड न्यूज़ है हरियाणा वासियों के लिए, क्योंकि उन्हें प्राथमिकता देने की बात कही गई थी, लेकिन इस चीज़ को खारिज कर दिया गया है। यही थी आज की अपडेट। आगे अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और thank you so much.